सुशान सिंग राजपूत की हत्या के बाद कई चीजे बाहर निकल के आई हैं कुछ मैंने इंटर्व्यूस पड़े हैं कुछ डिरेक्टली भी बात की है तो उनके पीता जी का कहना है कि वह फिल्म इंडस्ट्री में हो रही ही टेंशन के करके बहुत जादा परेशान थे अभ मैं आपको बताऊंगी कि मुवी माफिय ने आखकी सिर्फ उनको बैंन किया था सिस्टेमाटिक कैसे कत्रा कत्रा करके उनका दिमाग तोड़ा गया है उनको मारा गया है तो ब्लाइन आइटम आप इसलिए लिखते हैं क्योंकि आप जब जूठ लिखना होता है आप आपको क जो कि मनाली से डिस्क्रिप्शन पूरी दी जाएगी मगर नाम नहीं लिखा जाएगा 23 ऑगस्ट 2017 को बॉलिवूड लाइफ सुषान के बारे में लिखता है कि वह जब भी सेक्स करता है तो सिर्फ अपने ही गाने सुनता है वह सबसे बड़ा नार्सिस्ट है 16 दिसंबर 2016 मे कि सुषान एक ट्रक ड्राइवर की तरह लगता है 22 फ़रवली 2019 को में लिखते है कि पार्टी में तमाशा करने के बाद सुषान ने सकांच की बॉटल एक डरेक्टर के सरपर दे मारी 18 ऑक्टूबर 20 एक को डियने लिखता है कि सुषान ने अपनी का कर रेप किया और वो मिक जूट और यह जो बुद्धी जीवी जनलिस्ट है यह जो चील कवे गिद्ध है जो मुवी माफिया के पाले हुए है यह इसको मेंटल इमोशनल साइकोलोजिकल लिंचिंग को जनलिजम कहते हैं मेरे बारे मैं अज तक जो भी कहा गया मैंने कुछ निका लेकिन जब एक सवतं हजार जनलिस्ट गैंग अप होते हैं एक अकेली लड़की पर उसकी इमोशनल लिंचिंग करते हैं सरयाम और यह समाज कुछ नहीं कहता है कानून कुछ नहीं कहता है मैंने उनको उन पर केस करने की कोशिश की मगर एक महीने बाद वो गाइब हो गए मेरी फिल्म रिलीज व पर खड़ा है और कभी आवाज ने आप यह पढ़ते हैं चटकारे लेते हैं कभी आपने सोचा है कि कभी नेपो किड्स के बारे में यह क्यों नहीं लिखा जाता है तो यह अन्याय का फंदा किसी दिन आपके बच्चों के गले में लटका मिलेगा आपके गले में लटका मि झाल झाल